चिली पनीर या वेज मंचूरियन तो हम अक्सर खाते हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Chilli mushroom की रेसिपी। अगर आपको mushroom खाना पसंद है तो ये रेसिपी ज़रूर बनाएं और अगर नहीं भी पसंद है ना तो मेरे कहने पे mushroom की इस डिश को एक बार तो आप ट्राई करें, बहुत पसंद आएगा ये आपको।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
Chilli mushroom बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम mushroom लिए हैं। mushroom को अच्छे से रगड़ के धो लें और इसके बाद इसके दो टुकड़े कर लें। यहाँ पे ना mushroom के ऊपर की लेयर को निकालने की ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही अच्छे से रगड़ के धो लेंगे और उसके बाद इसके दो टुकड़े कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच cornflour, यानी ये मक्के का आटा डाल दें और एक चम्मच हम इसमें Maida डाल देंगे। cornflour और मैदे की क्वांटिटी जो है वो बराबर रखें। आधी चम्मच के करीब नमक डाल दें या फिर स्वाद के अनुसार नमक। आधी छोटी चम्मच हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे या फिर फ्रेश कुटा हुआ काली मिर्च डाल दें, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। तो मैदे और cornflour की एक अच्छी सी कोटिंग जो है वो mushroom के ऊपर आ जानी चाहिए। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो तेल मैंने पहले से गर्म होने के लिए रखा था। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ये mushroom डाल देंगे और इसके बाद हम इसे medium या फिर medium हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ना mushroom को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, इसीलिए आप इसे एक दो बार ऐसे पलटे और जैसे ये थोड़ा सा श्रिंक जैसा दिखे ना तभी आपको इसे निकाल लेना है। ये देखिए ऐसे पलटते रहें और ये हमारा mushroom का एक बैच जो है वो फ्राई हो चुका है। तो जैसे नॉर्मल हम पकौड़े तलते हैं ना वैसे ही हमें इसे तल के निकाल लेना है। तो यहाँ पे ये mushroom मैंने निकाल लिया है और सेम प्रोसेस से हम बाकी के mushroom को तल लेंगे। और इस mushroom से आप mushroom 65 भी बना सकते हैं या फिर ऐसे भी इसे केचप के साथ खा सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो अगर आपको mushroom खाना पसंद है ना तो आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे mushroom जो है वो फ्राई हो चुके हैं, तो हम इसे निकाल लेते हैं और अब हम चलते हैं सॉस बनाने के प्रोसेस में। तो उसके लिए एक दूसरे पैन में हम दो चम्मच तेल गरम करेंगे। बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक। तो लहसुन का इस्तेमाल ज़्यादा करना है और अदरक का कम, मतलब एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक ले और एक बड़ी चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन। लहसुन और अदरक को ऐसे हम तेल में पका लेंगे अच्छे से और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो एक चौथाई कप मैंने ऐसे स्क्वायर शेप में कटी हुई प्याज ली है। प्याज को हल्का सा भून लेंगे, बस थोड़ा सा ऐसे भुन जाए ना तभी हम इसमें बाकी की शिमला मिर्च डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे तीनों कलर की शिमला मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास रेड और येलो शिमला मिर्च नहीं है तो बस हरे वाले शिमला मिर्च का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे प्याज जितनी मात्रा में थी ना उतनी ही मात्रा में मैंने शिमला मिर्च तीनों कलर के डाले हैं, यानी वन फोर्थ का पीच। मिला दें इसे। तो अब हम इसमें डाल देंगे सारे सॉस। तो एक बड़ा चम्मच हम इसमें red chilli sauce डाल देंगे, दो बड़े चम्मच हम इसमें green chilli sauce डाल देंगे। साथ में ही हम इसमें थोड़ा सा विनेगर डालेंगे। तो विनेगर की क्वांटिटी कम रखनी है तो आधी बड़ी चम्मच आप इसमें वाइट विनेगर डाल दें और इसके साथ ही हम इसमें डार्क soy sauce डालेंगे, इससे कलर अच्छा आता है। इसके साथ ही हम इसमें दो बड़े चम्मच टमाटो केचप डाल देंगे। बेफिक्र होकर केचप डालिए, मीठा बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि हमने इसमें चिली सॉस डाला है तो ये टेस्ट को बैलेंस करेगा। थोड़ा सा हम इसमें काली मिर्च वापस डालेंगे यहाँ पे।
और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो ध्यान रहे कि सॉस में नमक रहता है, इसलिए नमक का इस्तेमाल कम करना है। अब हम क्या करेंगे, एक कटोरी में एक बड़ा चम्मच cornflour ले लेंगे और पानी डाल के उसका एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। cornflour जो है वो सॉस की थिकनेस को बढ़ाने में मदद करता है। तो यहाँ पे cornflour को अच्छे से मिला दें, इसे हम अलग रख देंगे और पहले ये जो सॉस हमने डाला है उसे प्याज शिमला मिर्च में अच्छे से मिक्स कर दें। ये देखिए ऐसे। अब हम इसमें डाल देंगे ये cornflour का बैटर। तो इसे कढ़ाई में डालने से पहले एक बार अच्छे से मिला दें और उसके बाद इसे डाल देंगे। गैस का फ्लेम आपको medium या फिर medium हाई रखना है। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे हम और इसके बाद इसे अच्छे से मिला दें। cornflour डालते ही सॉस जो है वो बहुत ही जमने लगेगा, मतलब थिक होने लगेगा। तो यहाँ पे आपको डालना है पानी। आधी कप के करीब हम यहाँ पे पानी डाल देंगे। अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए तो पानी की क्वांटिटी बढ़ा दें। और इसके बाद हम पहले इसे अच्छे से मिला देंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे आपको हाई रखना है और हाई फ्लेम पे हम ये जो mushroom फ्राई किया है ना वो तुरंत सॉस में डाल देंगे और मिक्स करके निकाल लेना है। तो यहाँ पे ये mushroom डालने के बाद हम क्या करेंगे कि इसे अच्छे से मिला देंगे। नमक हमने mushroom को फ्राई करने में डाला था, प्लस यहाँ पे जो हमने प्याज शिमला मिर्च पकाया उसमें डाला था। थोड़ा सा नमक पानी डालने के बाद ऐड करेंगे। तो ये हमारा Chilli mushroom जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो गैस बंद करने के पहले हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर ऐसे लंबाई में कटा हुआ हरी मिर्च डाल देंगे और साथ में ही बारीक कटा हुआ हरा प्याज डाल देंगे। इससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मतलब हरी मिर्च जो है ना, आप ऐसे हरा हरा दिखेगा तो खाने में भी टेस्ट आता है और आप चाहिए ना तो खाते वक्त इसे निकाल भी सकते हैं अगर आपको स्पाइसी ज़्यादा नहीं पसंद है तो। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद ले चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो ये हमारा mushroom का बहुत ही ज़बरदस्त स्टार्टर जो है वो बन के तैयार हो गया है। अगर आपको mushroom खाना पसंद है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और नहीं भी पसंद है तो एक बार मेरे कहने पे इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं। तो सुपर टेस्टी रेस्टोरेंट से भी अच्छी Chilli mushroom की रेसिपी को बनाएं और खिलाएं। और ये mushroom अगर आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।